हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में क्या गिवन दे रखा है, the friction coefficient between the blocks is mu. Sketch a graph showing variation of acceleration of the blocks with time. At what time the blocks will move separately. तो कौन से टाइम पे दोनों ब्लॉक सेपरेटली मूव करेंगे, पहली बात ये पूछा गया है। और दूसरी बात क्या पूछी गई, sketch a graph between variation of acceleration between the blocks with the time. तो टाइम के साथ एक्सेलरेशन कैसे वेरी करेगा वो पूछा गया है। अच्छा, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है ये एफ फोर्स। ये एफ फोर्स के और के तो constant into T, T time है, तो F is equal to K T, मतलब ये टाइम के साथ साथ वेरी करेगा। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये जो टी अगर मैं जीरो पुट कर दूं तो यहाँ पे फोर्स की वैल्यू जीरो होगी, टी की वैल्यू वन पुट कर दूं तो के हो जाएगा, टी की वैल्यू टू पुट कर दूं तो टू के हो जाएगा। इस तरीके से फोर्स की वैल्यू टाइम के साथ साथ वेरी कर रहा है, मतलब कि वेरिएबल फोर्स है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ये क्वेश्चन भी लास्ट तरीके क्वेश्चन के तरीके से ही है, हम उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे और फिर उसके बाद ग्राफ ड्रॉ करेंगे। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, बट उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँच सके। और चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे फर्स्ट पार्ट की, और ये बोलेंगे कि F जो कि के टी है, जिसकी वैल्यू के टी है, वो वैल्यू अगर के टी एफ जो अप्लाइड हम कर रहे हैं वो फोर्स की वैल्यू अगर less than equal to F R limiting limiting friction से कम है, तो उस कंडीशन में होगा क्या, उस कंडीशन में क्या होगा, both blocks blocks are moving are moving together. तो F की वैल्यू कितनी है, के टी, और लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू हो जाएगी म्यू एम वन जी, ये होगा। तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है हमारी, तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है तो फिर हमारे दोनों ब्लॉक कैसे मूव करेंगे, साथ साथ मूव करेंगे। अब ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल सरफेस, इसमें हमने मान लिया कि ये हमारे पास एम टू मास और ये हमारा एम वन मास। यहाँ पे एक एफ फोर्स लग रहा है that is equal to K T हो जाएगा। दोनों ब्लॉक अलग, दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव करेंगे, ये हमने फर्स्ट कंडीशन में मैंने मान लिया, ठीक है ना। तो दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव करेंगे तो ये ए एक्सेलरेशन, और मैंने ये जो सर्कल से दिखा रखा है ये दोनों ब्लॉक को एक साथ सिस्टम में कंसिडर कर लिया। तो अब ये होगा क्या, एफ फोर्स जो होगा वो पूरे सिस्टम को मूव कराएगा, M one plus M two into A naught. ये इनिशियल एक्सेलरेशन की बात कर रहे हैं जब दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव कर रहे होंगे, तो F divided by M one plus M two ये हो जाएगा एक्सेलरेशन, ठीक।
ठीक। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना इसमें, एक ये बात ध्यान रखने की है कि ये जो F जो है वो वेरिएबल फोर्स है, तो यहाँ पे F की वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ K T divided by M one plus M two, ये हमारा हो जाएगा ए नॉट। क्लियर, ये बात समझ आती है। इसके बाद हम बात करते हैं क्या, इसके बाद हम बात करेंगे बी पार्ट की। अगर दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव नहीं करेंगे तो क्या होगा। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो ए नॉट है, A naught is directly proportional to time, मतलब कि टाइम के साथ साथ लीनियरली वेरी करेगा, मतलब कि graph between, between A and A naught and T is straight line, linearly vary करेगा, स्ट्रेट लाइन, ठीक है ना। तो चलिए इस चीज़ के बारे में हम बाद में बात करेंगे। चलिए बी पार्ट की बात करते हैं हम लोग। अ, यहाँ पे अगर हमारा जो एफ अप्लाइड फोर्स है that is greater than F R limiting, और इस कंडीशन में होगा क्या, इस कंडीशन में K T is greater than equal to mu M one G. अगर ऐसा पॉसिबल होता है, ऐसा पॉसिबल होता है तो क्या होगा उस कंडीशन में, होगा क्या, दोनों के दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव करें, दोनों के दोनों ब्लॉक अलग अलग मूव करेंगे, both blocks are moving with different acceleration, different acceleration से मूव करेगा। अब दोनों डिफरेंट अलग अलग एक्सेलरेशन से मूव करेगा तो हम क्या करेंगे, दोनों बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। यहाँ पे देखिए, ये हमारा, मैंने ये नीचे बना दिया, ये हमारा एम टू मास है और ये हमारा एम वन मास है। यहाँ पे F is equal to K T है। यहाँ पे, अ, लगने वाला जो फ्रिक्शन होगा वो काइनेटिक फ्रिक्शन होगा, यहाँ पे लगने वाला फ्रिक्शन होगा काइनेटिक फ्रिक्शन, क्योंकि दोनों ही ब्लॉक अलग-अलग सेपरेशन, सेपरेशन, सेपरेट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। तो ये हमने ए वन एक्सेलरेशन मान लिया और ये हमने मान लिया ए टू एक्सेलरेशन। अब देखिए ए वन एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए वन एक्सेलरेशन की वैल्यू हो जाएगी एफ फॉर ब्लॉक ए, हम यहाँ पे लिख देते हैं for block first, first block की बात कर लेते हैं हम बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे इसी तरीके से फॉर ब्लॉक सेकंड।
ठीक, तो F minus F R K is equal to M one into A one. F की वैल्यू है यहाँ पे के टी और एफ आर के की वैल्यू हो जाएगी mu, mu into M one G, this is the है ना लिमिटिंग काइनेटिक फ्रिक्शन, ये म्यू के हो जाएगा ताकि काइनेटिक फ्रिक्शन लगे, ठीक है ना। और यहाँ पे M one into A one, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ए वन की वैल्यू आ जाएगी K T divided by small M minus mu K G, M से एम कट जाएगा एम वन, ठीक है ना, एम से एम वन कट जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ तो हमें ए वन की वैल्यू मिल गई। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ए वन भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ए वन भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी है, बट एक यहाँ पे वाई इंटरसेप्ट है, है ना, तो ये भी एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनेगा, ठीक। अच्छा चलिए अभी हम बात करेंगे और अभी यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा, चलिए मैं अभी डिस्कस करूँगा इस चीज़ के बारे में ग्राफ के अंदर, ठीक है ना। फॉर ब्लॉक टू, तो ब्लॉक टू के लिए एक्सेलरेट कराने वाला, इस वाले ब्लॉक को एक्सेलरेट कराने वाला काइनेटिक फ्रिक्शन है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ F R K is equal to M two into A two, ये हो जाएगा mu K into M two into G, M two in, अच्छा यहाँ पे एम वन आएगा, mu K into M one G, क्योंकि यहाँ पे लगने वाला फ्रिक्शन और यहाँ पे लगने वाला फ्रिक्शन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा, म्यू के इंटू एन, तो यहाँ आ जाएगा mu K M one G divided by M two. This is the A two acceleration, clear, is the A two acceleration. चलिए ये बात तो आपको समझ में आती है, ठीक है ना। अभी मैं एक पेज ऐड कर देता हूँ यहाँ पे। चलिए अब देखिए, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो यहाँ पे ए टू की वैल्यू कैसी आ रही है, कांस्टेंट, क्योंकि ये टाइम पे डिपेंडेंट नहीं है, it is independent of time, तो टाइम के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, तो ए टू की वैल्यू कैसी होगी, कांस्टेंट है। अच्छा अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो A naught is directly proportional to T, but T का जो कॉफिशिएंट है K by M one plus M two, तो जो ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनेगा, स्लोप इस, इस ए नॉट के लिए जो स्लोप होगा, ए नॉट और टी के ग्राफ का जो स्लोप होगा, slope of A naught versus T graph is M is equal to, या मैं इसको इक्वल टू लिख देता हूँ, is K by M one plus M two. और इस वाले के लिए बात करता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो slope of A one versus T graph is is K divided by M one, ठीक है। अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये जो इसका जो स्लोप है K by M one plus M two है ना, ये स्लोप, इसका स्लोप कम है, इसका स्लोप ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे हम डिवाइड किससे कर रहे हैं, एम वन से, और यहाँ पे M one plus M two से के को, तो M one plus M two से डिवाइड करने पे ज़्यादा स्लोप छोटा हो जाएगा और एम ये स्लोप ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है ना। तो अगर मैं इसका ग्राफ बनाता हूँ तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके का बनेगा। देखिए पहले तो दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव कर रहे हैं, मैंने जस्ट अज्यूम कर लिया कि दोनों ब्लॉक कुछ कुछ टी नॉट टाइम तक दोनों के दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव कर रहे हैं। तो ये A naught acceleration, A naught is directly proportional to T, ये थीटा वन है ना, या थीटा नॉट, थीटा नॉट मैंने मान लिया है ना, टेन थीटा नॉट की वैल्यू जो होगी वो हो जाएगा K by M one plus M two. अच्छा, इसके बाद ये ग्राफ जो है दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा ए वन, थोड़ा सा मैं छोटा बना लेता हूँ इसको, ये हो जाएगा A one is directly proportional to T, but इसका जो स्लोप होगा वो ए नॉट थीटा नॉट से ज़्यादा होगा, क्योंकि आपको ये पता लग रहा है के बाय एम वन, तो यहाँ पे मैंने मान लिया theta one, tan theta one is equal to K by M one हो जाएगा। अच्छा, ये वाला जो एक्सेलेरेशन होगा वो ए टू होगा, this is equal to constant, ये आपको पता लग रहा है। ये वाला जो टाइम मैंने माना, ये टी नॉट टाइम माना, इस टी नॉट टाइम तक दोनों ब्लॉक साथ साथ मूव कर रहे थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई अगर मैं इस टी नॉट टाइम पे at T naught time acceleration of A one is equal to A naught हो जाएगा और ये ए टू के बराबर हो जाएगा। ये चीज़ आपको पता लग रही है। तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को इक्वेट कर देता हूँ, ए नॉट और ए टू को इक्वेट कर देता हूँ। तो ए नॉट की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, K by M one plus M two, K by M one plus M two, यहाँ पे टी और यहाँ पे माइनस, हाँ ये K T by M one plus M two, ये और ए टू की वैल्यू कितनी है, ए टू की वैल्यू है mu K M one G by M two, mu K M one G divided by M two. ठीक, अब देखिए यहाँ पे मैंने टी नॉट टाइम पे बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन ए नॉट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टी नॉट, क्योंकि टी नॉट टाइम पे बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं टी नॉट की वैल्यू निकालूँ तो ये हो जाएगा M one plus M two mu K M one G divided by K M two, तो ये हो जाएगा टी नॉट एक्सेलरेशन, ठीक है ना। तो ये टी नॉट टाइम पे, अ, दोनों ब्लॉक का एक्सेलरेशन सेम हो जाएगा। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। और ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching this video. Okay bye.